आप सभी लोगों को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। आज हम जा रहे हैं अपने गाँव में। गाँव में सवेरे सवेरे होती है हमारे देवताओं की धोख पूजा और मैं सब परिवार के साथ आई हूँ यहाँ देवता पर अपनी धोख पूजा करने। प्रसाद में सारा घर से बनाकर लाई हूँ, खीर, हलवा, पूरी, ये सब चढ़ाते हैं हम देवता पर। सबसे पहले मैं जल चढ़ाऊँगी, फिर उसके बाद प्रसाद चढ़ाऊँगी। मैं अपने बच्चों को बुला रही हूँ, आओ तुम भी पूजा करो, दूर खड़े होकर देख रहे हो। मैं अपने बच्चों को पूजा पाठ में रीति रिवाज में ज़रूर शामिल करती हूँ ताकि ये अपने रीति रिवाज पूजा पाठ को सीखें। और अब जा रहे हैं अपने तीसरे देवता की तरफ। हमारे तीन देवता हैं और ये चारों तरफ खेत खेत, चारों तरफ हरियाली, इतनी ठंडी हवा चल रही है, इतना सुकून मिल रहा है यहाँ पर, कितना अच्छा लगता है गाँव में। मेरे बच्चे भी काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं। और ये तीसरे देवता की पूजा भी संपन्न हुई। पूजा करने के बाद हम अपने घर जाएंगे, फिर वहाँ पे दिवाली की तैयारी करेंगे। घर आकर मैंने करी दिवाली की तैयारी, मैंने बनाई रंगोली। रंगोली की सजावट के बाद मैंने जलाए दिए दिए और गेट को सजावट करने के बाद ये देखिए मैंने बहुत मेहनत करी है इन चीज़ों में। फिर मैंने करी लक्ष्मी पूजन और लक्ष्मी पूजन के बाद हमारी दिवाली होती है संपन्न।